प्रेसेंट टीचर हलो स्टुडेंट्स, हावर यू, आई होग वाप्स, क्या होते हैं वाप्स, यह देखेंगे, क्या इसके यूज है, यही कुछ समझेंगे, ठीक है, आइए देखते हैं, वाप्स का इसमिशन क्या होता है, अब वाप्स, वाप्स, अब वाप्स, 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 यह बताता है, वाप्स, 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 वा पढ़ना राइट, लिखना प्ले, थेलना रण, दोड़ना, ठीक है, अगर मैं लिखू कि I, I, I write, all letter, तो क्या मत्तल हो इसका, मैं एक letter लिखता हूँ, अब यहां पे पता यह उबाव कौन सा है, यहां पे आप लेखते हैं, राइट जो है उबाव है, ठीक है, अब यह देखिए, यह work क्यों है, क्योंकि यह I जो है, I, later क्या करता है, लिखता है, तो definition क्या कह रहा है, करता है कोई काम करता है उसको हम क्या कहते है वाग कहते है यह आई लेकर लिखना तो यह राइट क्या हो गया है वाग हो गया ठीक है है अगर मैं लिखो है ही ही प्ले क्रिकेट कि यह यह अब यहां रहते हैं यह एक है वाग है क्यों कि यह ही जुद्द कर रहा है यह क्या है प्ले क्लास में पढ़से होगे कि वय्र होता है वह क्या होता है एक्षन वाट्स होता है जह उसको आप प्लिऻिए वाट को प्ता आते हैं उसको व्अपकिंग एक्षा दॉटर के ठीक है तो हम ल들이 समझेट कोई ऑन गी ब्यक्ति अगर काम कर रहे हूँ जो काम को कर रहा है उसको हम अब लोग वाप को में वाप भी कहते हैं ठीक है तो यह सब क्या है में वाप है इन सब का हिंदी अगर करो कि आपको इसका हिंदी क्या मिलेगा आपको पाढ़ना राइब में लिखना ठीक है जाइब शिर्णा राइब में अब खिर लिस डौड न यह सब क्या है यह सब क्या है यह सब काम हर पेखती करता है ठीक है फोई पर भी वर्ट का मों क्या करेंगे वाप करेंगे इसलिये इसको हम लोग एक्षन भॉप भी करते हैं अब यहां पर अगा ना इंद्था जो भी वर्ट का और्जिनल फर्म होता है उसका हिंदी को रहे हैं तो यह वह ली आपको हो ऐसा बिलेगा लास्ट में क्या मिलेगा ना लिकार खेरना दरना पढ़ना लिखना गारना शुरना उठना ठीक है जो भी वाब होगा उसका हिंदी करो और उसको देखो कि उसके लास्ट में ना आता है कि नहीं अगर ना आ रहा है तो most probably क्या होकर ज्याना जास्या है उसके कि वह गौब होग कि यह मैं लों हो एको पता है वह कि पया करता है कि हैमी इना सेंटेंस, ठीक है, कौन को से हेल्पिवाप होते हैं, I, sorry, A is our, wise word, do, does, did, have, have, had, इतने क्या होते हैं, इतने हेल्पिवाप्स होते हैं, इनका क्या काम है, यह मेलवाप्स, इनको हेल्प करते हैं, सेंटेंस को कप्लिट करते हैं, जैसे I am playing cricket, अब देखें यहां में प्ले हैंना, यह तो में और होते हैं, तो काम जिन हम लोग हेल्पि वर्प क्या होता है, यह में डूर्प के साथ आता हैं, ठीक है, और मतद करता है, सेंटेंस को कम्प्लिट करते हैं, ठीक है? चलिए हम लोग क्या समझें यह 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 हैं यह कि आप अच्छा से याद रखेंगा चलिए कुछ इंपोर्टेट पॉइंट नोट्स चाहें उसको हम लग देखते हैं ब्रस्ट दू एंद दू एंद गार्व दू एंद गार्व दू एंद गार्व को हम लोग अबने देखते हैं तो उसको बताने के लिए अगर बीट का यूज करते हैं, और कोई काम अगर बीटे हुए समय नियुक, जो समय बीट चुका है, उस समय में अगर कोई काम बार बर भू रहा था, ठीक है, तो उसको बताने के लिए बीट का यूज करते हैं, गॉट इक जांपल देखिए, I do play cricket in the evening, मैं evening में cricket खेलता हूँ, ठीक है, मैं evening में cricket आवाशे खेलता हूँ, अब यहाँ बताएज, यह do जो है, बार बर होने पाले का आपको बता रहें कि नहीं, वो समय में खेलता हैं, cricket, तो जो क्रिकेट खेलने काम बार बार होता है समय, इसलिए यहाँ पे क्या आया है, do I, okay है, he does not complete the homework, आप देखें, यहाँ पे ड़ाज आया है, ठीक है, वो homework complete नहीं करता है, वो हर बार, बार बार हो रहा है, तो बार बार होने वाले काम को दिखाने के लिए हम लोग do and done का यूप करते हैं, और past पे कोई चीद हो रहा हो, पास्ट में कोई चीद हो रहा हो, तो उसको पताने के लिए डीक काई करते हैं, ठीक है, जैसे, he did complete the homework by 7 p.m. वह साथ बज़ेता के, अपना homework complete कर लेता था, ठीक है, अब यहाँ के क्या है, कोई काम पास्ट कहो रहा था, बार बार कर लेता था, बार से मैं, वो रात को साथ म complete कर ही लेता है, ठीक है, यह कहाँ बार में हो रहा है, कौन से टाइम में, बीते हुगे टाइम, फाइल, चलिए, next is, has and have, अब यहाँ पर देखिए, has, have, have, और has, ठीक है, तो has and have के उसको कहा करते हैं, आजे देखिए, has and have are used for events in the present, ठीक है, वाई है, while has is used for the events that happened in the past, कोई काम has or have का यूज़ करते हैं, कोई काम अगर अभी just complete हुआ, तो उसको बताने के लिए has or have का यूज़ करते हैं, और कोई काम बीते हुगे समय में कभी complete हुआ था, तो उसको बताने के लिए हम लोग has का यूज़ करते हैं, जैसे more do has many things, ठीक है, आब बत हैं, अभी उसके पास पेर हैं, मौनू के पास बहुत पेर हैं, अभी उसके पास है ना पेर, present में है, ठीक है, तो इसके लिए has is किया, I have two stories, मेरे पास two stories हैं, अब यहां पे has is हुआ है, तो जो क्या present करिए हो, कोई event present में हो, उसको बताने के लिए हम लोग, है का यूज़ क है, जैसे he had played cricket whale, वह cricket बहुत अच्छा खेला, वह cricket बहुत अच्छा खेला, वह cricket बहुत अच्छा खेलाने मतों के वह हो, नाम पीर चुका है ना, वो चुका है ना पेर, ठीक है, तो उसको बता ले कि यहां हम लोग, है का यहां है, आप आपको यह समझने आ गिया, ठीक है, चलिए आप हम देखते हैं, he is a, he is a, are you to show a state of being in the present, while was and were, are you to show the state in the past, क्या मतलब हो है, देखिए, यहां पे he is a, are, इन तीनों का यहां हम लोग, present में कोई काम है, तो उसको बता ले कि यह करते हैं, और was and were का यहां हम लोग, present में, past में कोई काम होगा, past में कोई काम होना था, उसको बता ले करते हैं, he is a, are you present के लिए करते हैं, और was and were का इन पास्ट के लिए करते हैं, जैसे I am running right time, मैं अभी दोड रहा हूँ, यह काम अभी चल रहा हैं, present में हो रहा हैं, तो यहां पे क्या इस हुगा, he is a, fine, यहां इसी रिटिंग अभू, एक किताब पढ़ रहा हैं, अभी हो रहा हैं, ठीक है, present के बात रहा हैं, अभी, अभी कर रहा हैं, तो यह क्या हो रहा है, present हो रहा है, present में बता ले के लिए हम लोग, यह मरजीन का इस देखें, आप देखिए, they are playing tennis, वे लोग इक ठेल रहें, यह कंपे प्रजेक्ट में हो रहा है, तो आप का इस दीए, अब देखिए, अगला दोरों देखिए, he was writing a letter, वह रहा है यह की लेटर लिख रही थी, अब यह पीट चुका है, तो उसको बताने में यह लोग वाज का यूज दिए, they were drawing pictures, वे लोग picture draw कर रहे हैं, अब यह ही पीता हुआ समय का बात कर रहे हैं, तो वार का यूज दिए कोई काम के बारे के बताना हो, तो उसके लिए करते हैं, वाज दो वार का यूज हम लोग past में कोई काम के लिए बताते हैं, आज लोग आप कोई से समझ के आया होगा है, ठीक है, हम लोग work क्या रहते हैं, work क्या होता है, कोई भी व्यक्ति, कुछ काम करता है, कुछ काम को work क करते हैं ठीक है इसको अब लोग में वाप भी कहते हैं रिट्राइटेशन क्या है में वाप में वाप्स की हेल्प करते हैं ओके अभी आपको देखें कैसे हेल्प करते हैं I hope you got it very well okay thank you